दोस्तों, आज एक ऐसे औषधीय पौधे के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ जिसकी पत्तियाँ, जिसके फूल, जिसके फल, जिस पौधे की छाल, सारी चीज़ें बहुत ही उपयोगी हैं। हमारे सेहत के लिए, हमारे सौंदर्य के लिए ये बहुत ही उपयोगी है नीम की पत्तियाँ। जी हाँ दोस्तों, पहले तो घर घर पर नीम का पेड़ लगा रहता था, आजकल आजकल भी लगा रहता है, परंतु आजकल थोड़ा कम देखने में आता है। आपको इसकी पत्तियाँ बहुत आसानी से मिल जाएँगी अपने घर के आसपास ही। गुणों का भंडार है। एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है नीम की इन पत्तियों में। ताज़ी ताज़ी पत्तियों में पोषक तत्वों की मात्रा और भी ज़्यादा होती है, इसलिए कोशिश करें ताज़ी पत्तियों का इस्तेमाल करें। सारी चीज़ें वीडियो में बताऊंगी दोस्तों कि नीम की पत्ती का कैसे इस्तेमाल करना है, नीम की छाल का कैसे करना है, नीम की टहनियों का कैसे इस्तेमाल करना है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो मेरे घर पर तो नीम का पेड़ लगा हुआ है, बस वहीं से मैं इस ताज़ी पत्तियों को तोड़कर लेकर आई हूँ। आयुर्वेद में नीम का बहुत ज़्यादा महत्व है, एक बहुत ही बढ़िया औषधि है दोस्तों, जो कि कई बीमारियों को दूर करती है। इसकी टहनी की बात करें, इसकी टहनियों से, इसके स्टेम से यदि आप दातुन करेंगे ना दोस्तों, तो मुंह से संबंधित सारे रोग ठीक हो जाएंगे। चाहे दांतों में दर्द हो, दांतों में कीड़ा लगा हो, मसूड़ों में सूजन आ गई हो या पायरिया की बीमारी हो, जो क्योंकि ये एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल होती है, एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है, तो दातून कर सकते हैं दोस्तों, इतना फ़ायदेमंद है। इसकी पत्तियों को कुछ निकाल लिया है मैंने, कुछ पत्तियों को, ताज़ी ताज़ी पत्तियों को, जो पत्तियां थोड़ी बहुत भी ख़राब थीं उन्हें मैंने बिल्कुल अलग हटा दिया है। नीम की जो पत्तियां हैं दोस्तों, इसका प्रयोग आप अपनी ब्यूटी के लिए भी कर सकते हैं। चेहरे पर बहुत ज़्यादा फोड़े, फुंसी, मुहासे, एक्ने की समस्या है, नीम की पत्तियों का पेस्ट यदि चेहरे पर लगाएंगे ना, चेहरे के सारे फोड़े फुंसी ठीक हो जाएंगे। कोई भी चर्म रोग हो, चाहे दांत खाज खुजली की परेशानी हो दोस्तों, नीम की पत्तियों का रस लगाने से दांत खाज खुजली की परेशानी बिल्कुल ही दूर हो जाती है। ये देखिए, तो यहाँ पर आप चाहें तो दोस्तों, बहुत से लोग पुराने समय के लोग क्या करते थे, नीम की बिल्कुल दो छोटी-छोटी जो पत्तियां होती हैं ना, कोमल कोमल पत्तियां जो कि बिल्कुल उगी रहती हैं, ग्रो होती हैं, बस उन कोमल पत्तियों को सुबह उठकर निगल लेते थे या चबा लेते थे। आप चबा सके तो चबा लें, नीम थोड़ा कड़वा होता है। ये देखिए, केवल दो छोटी पत्ती, बड़ी पत्ती को आप नहीं चबा पाएंगे, बड़ी पत्ती बहुत ज़्यादा कड़वी होती है, परंतु जो कोमल कोमल सॉफ्ट छोटी पत्ती होती है उसे आप चाहें तो सुबह खाली पेट चबा चबा कर खा लें, ऊपर से आप पानी पी लें। आप देखेंगे हर तरह का जो चर्म रोग है, स्किन डिसीज़ है, बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। बाल के झड़ने से परेशान है वह ठीक हो जाएगा। साथ ही साथ कई बीमारियां भी दूर होती हैं, डायबिटीज़ की बीमारी भी दूर होती है दोस्तों, मोटापा भी कम होता है, साथ ही साथ चेहरे पे बहुत अच्छी चमक आएगी, फोड़े फुंसी मुहासे की परेशानी दूर होगी। तो केवल दो पत्ती ही खाना, आप चाहें तो बीच बीच में गैप कर लें, लगातार ना खाएं, पाँच छः दिन खाएं, फिर बीच में गैप कर लें, फिर से आप इसे चालू कर सकते हैं।
हमारे सौंदर्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। बच्चों को पेट में कीड़ा हो जाता है कई बार दोस्तों, तो कुछ नहीं तो नीम की पत्तियों का रस, थोड़ा सा रस, आधा चम्मच रस दे दें, पेट का कीड़ा बिल्कुल ठीक हो जाता है दोस्तों। खून को साफ करती है और साथ ही साथ दोस्तों हमारे यहाँ तो कई अनाजों में भी नीम की सूखी पत्तियों को एक पॉलीथीन में भर कर रखा जाता है। जब हम लोग गेहूं स्टोर करते हैं ना, कभी भी गेहूं में कीड़े नहीं लगते, परंतु पॉलीथीन में रखें, पत्तियां सूख जाती हैं तो मिल जाती हैं अनाज में, इसलिए पॉलीथीन में छेद कर दें बारीक बारीक और फिर आप रख दें तो कीड़े नहीं लगते। कुदरत ने हमें जो नीम का पेड़ दिया है दोस्तों, बहुत ही चमत्कारिक पेड़ है और हर जगह लगा रहता है, गुणकारी औषधि युक्त ये जो पौधा है दोस्तों, बहुत से ब्यूटी प्रोडक्ट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप देखेंगे बहुत से शैम्पू आते हैं जिसमें लिखा होता है नीम युक्त, बहुत से फेस वॉश आते हैं जिसमें लिखा रहता है नीम युक्त। तो साबुन में भी देखा होगा नीम का साबुन आता है। यहाँ पर मैंने कुछ नीम की पत्तियों को छांव में सुखा लिया था, दो से तीन दिन में पत्तियाँ ड्राई हो जाती हैं। उसके बाद आप इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर इसका पाउडर बनाकर इसे छान कर स्टोर करें। कभी ताज़ी पत्तियां नहीं हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें नीम की ताज़ी पत्तियां नहीं मिल पाती हैं, ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर नहीं मिल पाती है, वे लोग नीम के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पाउडर बनाने के लिए आपको इसे छाँव में ही सुखाना, धूप में ना सुखाएं। आप देख सकते हैं मेरा पाउडर इतना हरा है। इसके अलावा आप चाहें तो नीम का तेल बना सकते हैं। इस नीम के तेल से यदि आप अपने बदन की मालिश करेंगे या फिर कहीं पर भी दांत खाज, खुजली, एक्जिमा, सोराइसिस की परेशानी है, चर्म रोग को बिल्कुल ठीक कर देता है दोस्तों नीम का तेल। बालों पर लगाएंगे ना दोस्तों तो बालों में यदि रूसी की समस्या है, डेंड्रफ की समस्या है या किसी तरह का हमारे स्कैल्प में फंगल इन्फेक्शन है, उसे दूर करता है नीम का तेल। नीम का तेल बनाने के लिए एक कटोरी सरसों का तेल लिया है और एक मुट्ठी नीम की पत्तियां जिसे मैंने धोकर एक कपड़े के ऊपर रख दिया था ताकि पानी न रहे, इस तेल में डाल दिया। अब चलते हैं हम गैस की ओर और इस तेल को बहुत अच्छी तरह से हम पका लेते हैं। उसके बाद छान कर इस तेल को स्टोर कर लें। नीम का तेल बहुत फ़ायदेमंद है। कभी दांत में दर्द होता ना, दांत में कीड़ा लग जाता वहाँ पर भी, या मसूड़ों में सूजन आ जाती है, भले ये कड़वा है, मालिश कर ले मसूड़ों की, बिल्कुल ठीक हो जाता है दोस्तों। इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बच्चों को यदि बालों में जूँ लग गई है, लीख की समस्या है, केवल कड़वे नीम की पत्तियों का तेल लगाएं। जुएं की समस्या, डेंड्रफ, रूसी की समस्या समाप्त होगी। हमारा स्कैल्प बिल्कुल साफ सुथरा हो जाएगा। हमारे स्कैल्प से गंदगी को हटाता है। रात भर इस तेल को लगा रहने दें अपने बालों पर। सुबह उठकर आप लोग हेयर वॉश कर सकते हैं, शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से कभी हमारे शरीर में कोई फोड़ा हो जाता, फुंसी घाव हो जाता है दोस्तों किसी भी तरह का, तो भी आप वहाँ पर नीम का तेल लगा सकते हैं, आपको बहुत जल्दी ही फ़ायदा मिलेगा दोस्तों।
तो नीम का पूरा पौधा ही औषधियों का भंडार है, चाहे इसकी पत्ती की बात करें चाहे टहनी की। नीम की दातुन करने से हमारे दांतों में चमक आती है, हमारे दांत मजबूत होते हैं, हमारे मसूड़े मजबूत होते हैं दोस्तों। पहले के लोग क्या करते थे, नीम की टहनियों से तो दातुन करते थे, नीम का तेल से मालिश करते थे दोस्तों, तो बहुत से चर्म रोग होने ही नहीं पाते थे। तो ये बहुत ही औषधियों का भंडार है दोस्तों, ये पौधा, इसका इस्तेमाल हमें ज़रूर करना चाहिए। आपके घर के पास भी लगा होगा, आप इसकी पत्तियों को तोड़कर ज़रूर लाएं। किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन है उसे दूर करता है नीम का ये तेल। डेंड्रफ की समस्या, बाल झड़ने से परेशान है, ज़रूर लगाएं अपने बालों पर दोस्तों। हेयर फॉल रुकेगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी। और नीम का जो ये तेल है दोस्तों, आयुर्वेद में एक बहुत ही अच्छी औषधि माना गया है दोस्तों। और जिन्हें डायबिटीज़ है उन्हें भी नीम की एक पत्ती ज़रूर खाना चाहिए। ब्लड प्यूरीफाई करता है नीम का सेवन, हमारे रक्त को शुद्ध करता है। इसके अलावा ताज़ी पत्तियाँ नहीं, उन्हें क्या करना है, जो सूखा पाउडर अभी मैंने आपको बताया, जो मैंने घर पर सुखा कर पीस कर रखा है, मेरे यहाँ तो पेड़ है, फिर भी आपको बताने के लिए मैंने इन पत्तियों को पीस के छान कर रखा है। वे लोग क्या करें, थोड़ा सा गुलाब जल ले लें या पानी ले लें और चेहरे पर इस पेस्ट को लगाएँ। चेहरे के फोड़े, फुंसी, दाग धब्बे बिल्कुल ही ठीक हो जाएंगे। बालों पर इस पाउडर को लगाना है तो एक छोटी चम्मच पाउडर ले लें और दो चम्मच नारियल का तेल, और फिर इससे आप अपने बालों की मालिश कर सकते हैं। आप देखेंगे आपका बालों का झड़ना रुक जाएगा। तो ये बहुत ही पोषक तत्वों का भंडार है दोस्तों, ये इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सारे स्किन डिसीज़ ठीक होती हैं और कब्ज़ की परेशानी दूर होती है यदि आप इसकी एक पत्ती को खाते हैं, और हर तरह का फंगल इन्फेक्शन दूर करता है नीम की पत्तियाँ। तो ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल औषधि है दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप लोग ज़रूर करें। फोड़े फुंसियाँ तो बिल्कुल मिनटों में ठीक हो जाते हैं इसके इस्तेमाल से। तो पत्तियों को धो लें, उसके बाद ही आप इसका इस्तेमाल करें। चेहरे पर लगाएंगे तो चेहरे पर टैनिंग जो होगी वह दूर होगी, चेहरे पर चमक आएगी, पिंपल्स की प्रॉब्लम सॉल्व होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।